नमस्कार। आइए आज हम हल करते हैं hindi ki worksheet कक्षा दसवीं, worksheet नंबर थर्टी यानी तीस। इसमें दो पत्र दिए गए हैं। पत्र के प्रकारों के बारे में इसमें बता दिया गया है। अनौपचारिक पत्र हैं। अनौपचारिक पत्र वे पत्र होते हैं जिन्हें हम अपने किसी परिचित को लिखते हैं, हमारे रिश्तेदार, परिवार के लोग, मित्र या ऐसे ही अन्य जिन्हें हम जानते पहचानते हैं, उनके लिए ये अनौपचारिक पत्र लिखे जाते हैं, जिनमें सलाह के लिए हो सकते हैं, बधाई के लिए हो सकते हैं, निमंत्रण के लिए हो सकते हैं, हालचाल पूछने के लिए हो सकते हैं। इस तरह के पत्र इसमें आते हैं। तो पहला पत्र है। इस पत्र में कहा गया है कि आपका कोई मित्र है और मित्र वो आपकी पुस्तक को एक साल पहले ले गए थे लेकिन वापस नहीं कर गए। तो आपको प्रश्न के भाव को समझना है कि प्रश्न किस तरह का पत्र आपसे लिखवाना चाहता है। तो इसमें आपको लिखना है कि आप एक साल पहले आपका कोई मित्र आपसे पुस्तक ले गया लेकिन वो ध्यान भूल गया उसको वापस करने का और उन्होंने वापस नहीं की। तो आप पत्र लिखेंगे तो सबसे पहले हम कागज़ की दाईं तरफ, यानी कि हम जब लिखने बैठते हैं तो अपने दाईं हाथ की तरफ पत्र भेजने वाले का पता लिखते हैं। उसमें आप चाहें तो अपने घर का पता लिख दें, चाहें आप अपने विद्यालय का पता लिख दें या कोई और पता लिख दें। मैंने इसमें लिखा है मकान नंबर चौंतीस बटे बी, गली नंबर छः, मित्राऊँ, नई दिल्ली, दिनांक नौ सितंबर दो हज़ार बीस। इसके बाद इसमें संबोधन आता है कि आप अपने मित्र को संबोधन किस तरह से करेंगे। तो प्रिय मित्र और मित्र का नाम लिखेंगे मुकेश। जो भी आप मित्र का नाम लिखना चाहें या जो प्रश्न में दिया हुआ है। इसके नीचे हम अभिवादन करेंगे। तो मित्र के लिए अभिवादन सप्रेम नमस्कार ये लिखा जाता है। उसके बाद कुशल क्षेम लिखते हैं, कुशल मंगल लिखते हैं। मैं यहाँ कुशल मंगल हूँ और कामना करता हूँ कि ईश्वर की कृपा से आप भी वहाँ पर कुशल मंगल होंगे। कल ही आपका पत्र प्राप्त हुआ, यह जानकर अत्यंत खुशी हुई कि आप हमें भूले नहीं हैं। ये आपको इस तरह से आपको पत्र की शुरुआत करनी है।
जिससे कि जिसे आप पत्र भेज रहे हैं उन्हें भी पढ़ करके अच्छा लगे। मुझे भी आपकी याद आती है। कुछ दिन से विद्यालय बंद है, अतः घर पर ही हूँ। घर बैठे बैठे ही किताबें पढ़ लेता हूँ। आज मुझे याद आया कि एक साल पहले जब आप यहाँ आए थे तब आप मेरी एक पुस्तक ले गए थे। और पुस्तक वापस नहीं करने आए थे तो आपको बताना पड़ेगा कि आप उस समय मेरी पुस्तक ले गए थे। तो हमने इसमें हवाला दिया है, कारण दिया है कि आप एक साल पहले जब आए थे तो आप मेरी पुस्तक ले गए थे। उस पुस्तक का नाम गोदान था। आप किसी भी पुस्तक का नाम लिख दें जो आपको अच्छी लगती है। यह पुस्तक मेरे लिए अति महत्वपूर्ण है क्योंकि यह पुस्तक मेरी दादी जी ने मुझे उपहार स्वरूप दी थी। अब देखो, ये हमने उसमें कारण लिखा है क्योंकि ये प्रश्न में भी कहा गया है कि पुस्तक आपके लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि वो आपकी दादी ने आपको उपहार में दी थी, तो आपको ये लिखना पड़ेगा, तो इससे आपके पत्र का प्रभाव और अधिक होगा। और इसे बार बार पढ़ना मुझे अच्छा लगता है। शायद यह पुस्तक आपने भी पढ़ ली होगी। अब यहाँ तक हमने विषय वस्तु को लिख दिया है। अब इसके नीचे आप, आप उनसे किस तरह से कहेंगे कि भाई आप मेरी पुस्तक वापस कर जाओ, तो उसमें कुछ कहने का ढंग होना चाहिए कि उसको भी बुरा ना लगे। आप इसे वापस करना भूल गए, अब आप जल्दी से यहाँ आ जाओ, इस बहाने आपसे मिलना भी हो जाएगा और किताब भी वापस कर सकोगे। आप चाहो तो इस पत्र में अपने मन के और विचारों को भी आप इसमें जोड़ सकते हैं। ये केवल मैंने एक आदर्श नमूना आपके सामने प्रस्तुत किया है। आप इसमें चाहें तो दो चार छः लाइन आप और भी जोड़ सकते हैं। अब नीचे समापन होता है। समापन में क्या लिखते हैं? अपने छोटे भाई बहनों को मेरा प्यार कहना और अपने माता पिता को मेरा सादर चरण स्पर्श कहना। आप इसमें माता पिता की जगह इसमें आप चाचा चाची भी लिख सकते हैं, क्योंकि अपने मित्र के जो माता पिता हैं वो चाचा चाची ही लगते हैं, ऐसे लिख सकते हैं। नीचे पत्र भेजने वाले का नाम लिखते हैं, तो तुम्हारा परम मित्र हिमांशु। ये आपका पहला पत्र हो गया है। अब आते हैं दूसरे पत्र पर। दूसरे पत्र में इस समय जो कोरोना महामारी चल रही है, इसके कारण आप अपने मित्र से नहीं मिले हैं, काफ़ी लंबा समय हो गया है, आपको उसकी याद आ रही है, तो आप याद करते हुए उनको एक पत्र लिखेंगे। तो याद कर रहे हैं तो उसमें भाव भी याद करने जैसे होने चाहिए। मैंने उसी तरह के इसमें कुछ शब्द लिखे हैं, लेकिन आप अपनी इच्छा से उसमें कुछ और भी जोड़ सकते हैं। पत्र इस प्रकार है। गोयल निवास, विकास नगर, नई दिल्ली, दिनांक 9 सितंबर 2020।
ये पत्र भेजने वाले का पता लिखा है। इसमें मैंने दिनांक दो तरह से लिखी है, नौ नौ दो हज़ार बीस और नीचे मैंने लिखा है सितंबर। तो आप इसमें दो तरह से इसमें आप दिनांक लिख सकते हैं। उसमें महीने का नाम लिखते हैं तब ज़्यादा प्रभावी रहता है, लेकिन आप इसमें अंकों में भी आप इसको लिख सकते हैं। अब संबोधन लिखेंगे, प्रिय मित्र, कॉमा लगाएंगे, फिर पुष्पेंद्र, उसके बाद अभिवादन, सप्रेम नमस्कार, ठीक पहले वाले पत्र की तरह ही, क्योंकि हमने पहले पत्र भी मित्र को ही लिखा है। यहाँ भी फिर हम वही कुशल मंगल लिखेंगे कि मैं यहाँ कुशल मंगल हूँ और कामना करता हूँ कि आप भी यहाँ वहाँ पर कुशल मंगल होंगे। कल ही तुम्हारा पत्र मिला, तुम्हारा पत्र पढ़कर बहुत खुशी हुई। इस कोरोना काल में किसी भी दोस्त से मुलाकात नहीं हुई, घर पड़े पड़े ऊब जाते हैं। तुम्हारी तो सबसे ज़्यादा याद आती है। साथ में खेलते थे तब कितना आनंद आता था, लेकिन अब अकेले अकेले अच्छा सा नहीं लगता। अब मैंने किताबें पढ़ना शुरू कर दिया है तो समय अच्छा कटता है। कोरोना का प्रभाव ख़त्म हो या लॉकडाउन पूरी तरह खुलने के बाद मैं तुम्हारे पास आऊँगा और दोनों ढेर सारी बातें करेंगे। अब इन पंक्तियों के अलावा आप अपने मित्र को और जो बातें कहना चाहते हैं वो भी आप इसमें लिख सकते हैं। तुम भी मुझे पत्र लिखकर अपने बारे में बताना, बड़ों को मेरा प्रणाम व छोटों को प्यार कहना। यह पत्र का समापन है। नीचे लिखेंगे तुम्हारा परम मित्र मनीष, यानी जो भी आप अपना नाम लिखना चाहें। तो इसके बाद हमारा नया वीडियो आएगा, जो अगली worksheet आएगी उसका हल करके। धन्यवाद।